नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूं Jindal steel and power share का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, क्या इस शेयर में यहां से गिरावट आ सकती है, इस शेयर को खरीदने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में मैं आपको बताऊंगा J S P L Jindal steel and power share के शॉर्ट टर्म टारगेट्स। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में हमारे सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन jindal steel के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट ट्रेंड लाइन है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देखो इस शेयर ने इसी ट्रेंड लाइन पे मल्टी टाइम सपोर्ट लिया है। और दोस्तों अगर हम अभी देखें तो अभी भी ये शेयर अपने ट्रेंड लाइन के नज़दीक में ही चल रहा है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों ये वाला ट्रेंड लाइन इम्पोर्टेंट है। अगर बात आती है इस शेयर में रेसिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों ये वाला जो लेवल है फोर ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का लेवल, ये लेवल एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो दोस्तों पिछले चार दिनों से ये शेयर लगातार इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। दोस्तों आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर अभी मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगा चुका हूँ। यहाँ पर दोस्तों क्या हो रहा था आप देखो, आरएसआई में हमें लगातार गिरावट देखने को मिली थी, पर अभी एक चीज़ अच्छी हो रही है कि आरएसआई में हमें रिवर्सल देखने को मिला है। रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स अभी हमें थोड़ा सा बुलिश होते हुए दिखाई दिया है और जो एमएसीडी इंडिकेटर है वो भी अभी बुलिश हो गया है और पॉजिटिव हिस्टोग्राम जनरेट होना शुरू हो गए हैं। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर दोनों टेक्निकल इंडिकेटर धीरे-धीरे करके बुलिश हो रहे हैं। आइए दोस्तों अब हम देख लेते हैं इस शेयर में मैं कब एंट्री लूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को पता है कि अभी पूरे स्टील सेक्टर में हमें एक बहुत ही अच्छी तेज़ी देखने को मिली है और इसी तेज़ी में हमें jindal steel and power में भी एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी वीकली टाइम फ्रेम में। यहाँ पर आप देखो दोस्तों कोविड के गिरावट के बाद लगातार अप ट्रेंड, पर दोस्तों अभी पिछले कुछ हफ्तों से इस शेयर में हमें थोड़ी सी बेरिशनेस देखने को मिली है, पर मुझे लगता है यहाँ पर भी इस शेयर में भी हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो हमें इस शेयर को कब बाय करना है? तो दोस्तों जैसे ही ये शेयर अपना 427 का रेजिस्टेंस ब्रेक करते हैं उसके बाद दोस्तों आप इस शेयर को खरीद सकते हो। इस शेयर में दोस्तों जो मेरा सबसे पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा फोर फोर्टी एट रुपीज़ का और सेकंड टारगेट रहेगा फाइव हंड्रेड रुपीज़ का शॉर्ट टर्म में। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।